यूपी के Aligarh के थाना लोधा क्षेत्र के गांव करसुआ में शराब पीने से सात लोगों की दर्दनाक मौत हो गई, तो अभी भी मौत का आंकड़ा बढ़ सकता है। इलाका पुलिस मामले की जांच कर रही है। थाना लोधा पुलिस मौके पर पहुंची हुई है। जिलाधिकारी के बताए अनुसार सात की मौत अब तक हो चुकी है। प्रथम दृष्टया मौत का कारण Zehrili Sharab का सेवन बताया जा रहा है। मौके पर पहुंची पुलिस ने शराब ठेके को अपने कब्जे में ले लिया है, तो वहीं ग्रामीणों ने शराब ठेके के खिलाफ जमकर हंगामा किया है। यूपी में मौत का जाम पहली बार देखने के लिए नहीं मिला है। इससे पहले भी उत्तर प्रदेश के कई जिलों से इस तरह की तस्वीरें सामने आ चुकी है। चाहे दो हज़ार अठारह की हम बात करें, चाहे दो हज़ार उन्नीस की या दो हज़ार बीस या फिर अब दो हज़ार इक्कीस की। मौत का सिलसिला Zehrili Sharab पीने से लगातार बढ़ता हुआ नजर आता है और जब भी कुछ ऐसा मामला होता है तो आबकारी विभाग पूरी तरह से अलर्ट हो जाता है, लेकिन कुछ दिनों बाद मामला ठंडे बस्ते में चला जाता है। उसके बाद फिर से जो Zehrili Sharab बेचते हैं वो शराब माफिया पूरी तरह से अलर्ट हो जाते हैं और फिर से जहरीला जाम दुकानों पर बेचना शुरू कर देते हैं। तो Zehrili Sharab पीकर कई लोगों की मौत हुई है। मौत के बाद गांव में हड़कंप मच गया है, जो कि आम बात है। ग्रामीणों की मौत का आंकड़ा दर्जन भर से ज्यादा हो सकता है। इसमें गैस प्लांट के ट्रक ड्राइवर और ग्रामीणों में भी मौत हुई है, तो वहीं कई लोगों की हालत गंभीर है, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जिसमें थाना लोधा क्षेत्र के करसुआ, निमाना, हैवतपुर, आंडला समेत गांव का मामला है, जिसके बाद ग्रामीणों में खासा आक्रोश देखने के लिए मिल रहा है और इस आक्रोश पर काबू पाने के लिए मौके पर भारी पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई है। करसुआ गांव निवासी अमित कुमार ने बताया कि गांव के पास ही सरकारी देसी शराब का ठेका है। पास में प्लांट पर काम करने वाले आसपास के, जो कि हैवतपुर, निमानी, अंडला गांव के लोगों ने शराब के ठेके से शराब खरीदी। थोड़ी मात्रा में शराब पीने के बाद लोगों को उल्टियां होने लगी। इसके साथ साथ लोगों को दिखना भी बंद हो गया और अचानक लोगों की तबीयत बिगड़ने लगी, जिनमें से तीन लोगों की मौत गांव करसुआ, चार लोगों की मौत गांव अंडला, तो वहीं एक व्यक्ति हैवतपुर निवासी की मौत हुई है, तो वहीं छह लोग इंडियन बॉटलिंग प्लांट के कर्मचारी और ड्राइवर इनमें शामिल है। उन्नीस लोगों की गिनती अभी जारी है। इनमें दस लोग अस्पताल में भर्ती हैं, जो शराब पीने से अंधे हो गए हैं, यानी कि जिनकी आंखों की रोशनी चली गई है, जबकि आठ लोगों का इलाज चल रहा है। बाकी गांव के लोगों की हालात भी ऐसे ही हैं, जबकि छह लोग इनमें से ट्रक चालक हैं, जो रात में शराब पीने के बाद अपने ट्रक में ही सो गए थे, लेकिन जब वो सब नहीं उठे तो पुलिस मौके पर पहुंची और सर्च ऑपरेशन चलाया तो देखा कि ट्रक चालक मौत की नींद सो रहे हैं।
देखो, कल हमारे पास में ठेका है यहीं पे हमारे गांव की सीमा में। कल रात गांव के लोगों ने प्लस के इंडियन बॉटलिंग प्लांट पे जो कर्मचारी हैं उन्होंने, प्लस के हैवतपुर गांव के लोगों ने, प्लस के निमाने गांव के लोगों ने, अंडला गांव के लोगों ने यहाँ से दारू खरीदी, जैसा कि यूजुअली लोग खरीदते हैं। तो पीने के बाद में बहुत थोड़ा लिटिल मात्रा में पीने के बाद में लोग बीमार हुए, वॉमिटिंग हुई, लोग अंधे हो गए। फिर उसके बाद में एक डेढ़ घंटे में ही तीन कैजुअल्टी हमारे गाँव में, चार कैजुअल्टी अंडला में, एक कैजुअल एक कैजुअल्टी हैवतपुर में, छः लोग इंडियन बॉटलिंग प्लांट के कर्मचारी, ड्राइवर, लेबर क्लास के लोग, और निमाने के गांव में पड़ोस में, मतलब अराउंड अराउंड काउंटिंग अभी तक जारी है नाइनटीन की, जो कि डेथ हो चुकी है उनकी। और सब, हाँ जी, नाइनटीन लोगों की। और बाकी दस लोग हमारे गांव से हॉस्पिटलाइज हैं, जिसमें से दो अंधे हो चुके हैं, बाकी आठ लोग सीवर ट्रीटमेंट के अंदर हैं।
मृतक राजेश की मां ने बताया कि सात लोगों की मौत हुई है, जिनमें से दो लोग बिहार, दो लोग Aligarh के हैं और तीन लोग गांव के बताए जा रहे हैं। इन सभी लोगों ने करसुआ ठेका देसी शराब से शराब ली थी और उसके बाद रात में सभी लोगों ने शराब का सेवन किया था।
ये ठेका ये खत्म भये चार सात जने।
कौन कौन?
एक राजेश, एक महेश, एक सुनील, दो बिहार के हैं, दो Aligarh के हैं।
अच्छा, क्या वजह रही?
ये दारू में या न मिलायो कछु।
कौन ने?
ये ठेका बारे ने।
कहाँ से लेके आए थे?
ये ठेका पे थे।
कौन से ठेका से लेके?
ये करसुआ वाला ठेका है।
कब पी थी उन्होंने?
रात।
कौन सी वाली शराब पी थी? देसी?
देसी। देसी।
आपके बेटे का नाम क्या है?
मेरे मेरे बेटे का नाम टिंकू है।
तो देखा आपने, एक बार फिर से मौत के जाम ने Aligarh को पूरी तरह से दहला दिया है। Aligarh के पास ही बुलंदशहर से कुछ दिन पहले ही इस तरह का मामला सामने आया था, लेकिन उसके बावजूद भी कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। एक्शन लिया जाता है, कुछ दिनों बाद फिर उसके बाद शराब माफिया सक्रिय हो जाते हैं।
इसमें हमें जो जानकारी मिली है कि करसुआ के पास एक ठेका है गैस प्लांट के सामने, वहाँ से कुछ दो ड्राइवर और गांव के तीन लोग के शराब पीने से, ठेके से जो खरीद के लाए उसे पीने से मरने की खबर है। यहाँ अंडला हम लोग आए हुए हैं, अंडला में भी एक आदमी की डेथ है और उसकी भी पुष्टि नहीं है कि वो शराब पीने से है। बाकी तीन डेथ इनके यहाँ कल परसों में हुई है, उसको इससे जोड़ा जा रहा है, उसका पोस्टमार्टम नहीं हुआ, उसकी पुष्टि नहीं की जा सकती। बाद में एक और एक गांव और है, वहाँ भी एक आदमी की है। तो जहाँ जहाँ है हमारे मजिस्ट्रेट मौजूद है, यहाँ आबकारी की टीम लगी हुई है। दोनों शराब दोनों दुकान दुकानें सील कर दी हैं, उनका जो गोदाम है वो सील कर दिया गया है, उसका परीक्षण कराया जा रहा है।
Bureau report, news world India.